एवरीवन, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है फिर से आप सभी लोग का हमारे इस न्यू वीडियो में। तो दोस्तों स्पेशली जैसा कि आपको सभी को पता होगा कि आप सभी लोगों के जो SSB constable tradesman की 1522 पोस्ट की जो वैकेंसी थी, इसका दोस्तों जो आपका रिटन टेस्ट का रिजल्ट है वो डिक्लेयर हो चुका है और आपके जो ट्रेड टेस्ट है वो लगभग एक दो सितंबर से स्टार्ट हैं। बेसिकली अब सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है डॉक्यूमेंट्स, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट का ये समस्या आ रही थी, जैसे कि काफ़ी सारे यूट्यूबर्स वगैरह बता रहे हैं उनको कि जो आपके डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, स्पेशली ट्रेड सर्टिफिकेट जो होना चाहिए, ये आपका 2020 से पहले का बना होना चाहिए, जब का आपका वैकेंसी आई थी तब का बना हुआ होना चाहिए, और भी तरह तरह की बातें वो कर रहे हैं। तो क्या है रियलिटी और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के जाने हैं दोस्तों? अगर बिना इन डॉक्यूमेंट्स के आप जाते हो, जो मैं डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट दिखा रहा हूँ, तो ध्यान रखिएगा कि आपको आउट करने में थोड़ा सा भी नहीं सोचेंगे वो, इस वजह से क्योंकि दोस्तों लगभग आपके फिलहाल अब एक सीट पर बारह लड़के बच गए हैं, तो उनको किसी न किसी तरीके से लड़कों को छांटना है। तो इस वजह से आप आप एकदम गलती मत कीजिए, क्योंकि आप रिटर्न और फिजिकल दोनों क्वालिफाई कर चुके हो, ठीक है। अब दोस्तों देख लेते हैं डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट में। तो डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट में सबसे पहले जो भी कैंडिडेट्स पेपर देने जा सॉरी ट्रेड टेस्ट देने जाने वाले हैं, तो ध्यान दीजिएगा इस लिस्ट के ऊपर। अगर आपको ये लिस्ट चाहिए तो आपको ये लिस्ट हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप का दोस्तों जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। वहाँ से जाकर के टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए और वहाँ पे आपको ये अपडेट मिल जाएगी। सबसे पहले चीज़ दोस्तों कि आप सभी को पता होगा कि जो SSB constable tradesman की आपकी 1522 पोस्ट की वैकेंसी थी, तो इसके तहत आपका जो ट्रेड टेस्ट होने वाला है, तो इसमें इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रहने वाले हैं, तो सबसे पहले ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट में अगर हम देखते हैं तो सबसे पहले आपका पहले नंबर पर आता है एडमिट कार्ड, ठीक है, ध्यान रखिएगा। एडमिट कार्ड कैसा होना चाहिए, ब्लैक और कलर। तो आपका ब्लैक, अगर ब्लैक एंड वाइट निकलवाते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप कलरफुल निकलवाते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ध्यान रखिएगा आपको इसकी दो फोटो कॉपीज करवा लेनी होगी, ठीक है। यानी आपके रंगीन जो एडमिट कार्ड है, यानी जो एडमिट कार्ड आपका अभी इशू हुआ है, उसकी दो कॉपीज आपको निकलवा लेनी होगी। इसके बाद आईडी प्रूफ। आईडी प्रूफ में दोस्तों क्या चाहिए, तो आईडी प्रूफ तो मस्ट है। इसमें आईडी प्रूफ में आपका आधार कार्ड होना चाहिए आपके पास, PAN card, voter card, driving licence, इसमें से कोई एक डॉक्यूमेंट आपका होना ही होना चाहिए। ध्यान रखिएगा आपका आईडी प्रूफ का कोई एक डॉक्यूमेंट होना चाहिए। इसके साथ में आप अपने आधार कार्ड का दोस्तों जो है एक दो फोटो कॉपी करवा लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा तीसरा डॉक्यूमेंट ध्यान दीजिएगा। तीसरा डॉक्यूमेंट है दोस्तों टेंथ और ट्वेल्थ का मार्कशीट, ठीक है। टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट और पासिंग आउट सर्टिफिकेट और इसके भी दो फोटो कॉपी। अगर आपने टेंथ पे फॉर्म भरा है तो टेंथ का, अगर ट्वेल्थ का, यानी आपके पास टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट होंगे तो आप उसको अपने साथ में ले लोगे और साथ ही साथ उसके दो फोटो कॉपी भी आप ले लोगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद चौथे नंबर पे है आपका रिजर्वेशन सर्टिफिकेट। रिजर्वेशन सर्टिफिकेट किनको लेकर के जाना है, तो स्पेशली दोस्तों जो आ, ध्यान दीजिएगा जो भी रिजर्वेशन कैटेगरी में आते हैं, जैसे कि आपके अगर आप ई डब्ल्यू एस हो, ओ बी सी हो, एस सी, एस टी या फिर ट्राइबल रीजन से अगर आप नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग करते हो, आपको कुछ छूट चाहिए, ठीक है, जैसे हाइट चेस्ट वगैरह में जो आपको छूट दिया गया था उस समय, तो सारे सर्टिफिकेट सभी चेक होंगे। तो आप ध्यान दीजिएगा कि आपको जो रिलैक्सेशन सर्टिफिकेट है, यानी रिजर्वेशन सर्टिफिकेट है, अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से फॉर्म भरे हो तो आपको E W S, S C S T O B C अगर आप किसी भी कैटेगरी से हो तो ध्यान रखिएगा, इसको आपको लेकर के जाना है, ठीक है। इसके अलावा इसमें जनरल का नहीं लगेगा। पांचवा मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि ट्रेड सर्टिफिकेट, ठीक है। ट्रेड सर्टिफिकेट में अब बात आई है यहाँ पे कि ये ट्रेड सर्टिफिकेट जो होना चाहिए आपका कब का होना चाहिए, ठीक है। आपका जो ट्रेड सर्टिफिकेट एक्सेप्ट आपके वेटनरी और ड्राइवर का, ध्यान दीजिएगा जो भी कैंडिडेट्स वेटनरी और ड्राइवर ट्रेड का फॉर्म भरे हैं उनका जो है वेटनरी वालों का आपका जो डिजरेबल था आपका ट्रेड सर्टिफिकेट नहीं लगेगा। अगर है आपने कहीं से बनवा लिया है तो भी ठीक है, अगर नहीं बनवाया है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। इनके अलावा बाकी जितने भी ट्रेड्स हैं आपके कुक, वाटर कैरियर, ठीक है, वेटर, आप सभी लोगों का ट्रेड सर्टिफिकेट लगेगा। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कि यह कब का होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपने 2020 से पहले का बनवा रखा है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है आपका, तो फिर एकदम सोचना ही नहीं है। लेकिन जिनका अभी नहीं बना है, बहुत सारे लोगों का अभी नया बनवाना है और रिसेंट में बनवाएंगे, एक दो दिन, चार दिन, पाँच दिन, दस दिन पहले का, दो महीना पहले का, एक साल पहले का, तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। मैं इस चीज़ की गारंटी देता हूँ, आपको बाहर नहीं किया जाए, क्योंकि अभी इससे पहले आपके बी एस एफ ट्रेड्समैन का पेपर हुआ, सी आर पी एफ ट्रेडमैन का आपका ट्रेड टेस्ट हुआ, तो उसमें जितने भी उसमें भी वैकेंसी में चीज़ मेंशन था कि आपका क्रूशियल डेट से पहले का चाहिए, लेकिन वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं हुआ। तो आप इस चीज़ के रिगार्डिंग एकदम निश्चिंत रहिए कि आपका पहले का है तो भी ठीक है, नया बनवाया है आपने तो भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको चाहिए। डोमिसाइल यानी कि निवास प्रमाण पत्र, जिसके कि दो फोटो कॉपीज आप ले लोगे, ठीक है। निवास प्रमाण पत्र यानी किस राज्य से हो आप। अब स्टूडेंट पूछेंगे कि सेंट्रल का चाहिए, स्टूडेंट पूछेंगे कि ये कहाँ का चाहिए, तो दोस्तों आपका कहीं का भी हो आपको ले लेना है, ठीक है। सेंट्रल का बना हुआ हो, सेंट्रल का बना हुआ हो, स्टेट का बना हुआ हो, कहीं का बना हुआ है, बस आपके पास होना चाहिए, इसी ध्यान रखिएगा, ठीक है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट और उसका दो फोटो कॉपी। इसके बाद दोस्तों सातवें नंबर पे है आपका पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स, ठीक है। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स आपके पास होने ही चाहिए। चार फोटोग्राफ्स, आप चार पांच फोटोग्राफ्स ले लोगे ताकि वहाँ पे आपके फॉर्म वगैरह फिलअप करवाएंगे तो वहाँ पे आपका इसको लगाना होगा। उसके बाद आठवें नंबर पे है आपका ड्राइविंग लाइसेंस, और ड्राइविंग लाइसेंस केवल उन लोगों के लिए है जो कि ड्राइवर ट्रेड से फॉर्म भरे हैं और ड्राइवर ट्रेड्स में रिटर्न क्वालिफाई किए हैं, ठीक है, बाकी किसी को नहीं। उसके बाद नौवां नंबर वाला दोस्तों जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है उनके लिए जो कि एक्स सर्विसमैन है, जो कि आर्मी, एयरफोर्स, नेवी से रिटायर हैं, इसके अलावा बाकी किसी को ये नहीं चाहिए। वो है डिस्चार्ज बुक, ठीक है। डिस्चार्ज बुक जो भी एयरफोर्स, आर्मी और नेवी से जो भी रिटायर एक्स सर्विसमैन है उनको ये अपना डिस्चार्ज बुक जो मिलता है आपको लेकर के जाना होगा, ठीक है। और इन सारे डॉक्यूमेंट्स की दोस्तों आप जो दो दो फोटो कॉपी जरूर करवा लेना, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे आपका एक फोटो कॉपी वहाँ पे ले लिया जाएगा। तो I hope दोस्तों कि सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी, और इसके अलावा आपके मन में कोई समस्या डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करना। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।